जावा स्कृPT के अंदर या उसको आप कहलेंग अ कमदिशन स्टेट्मेंट यह किसके लिए इस्तमाल होती है, यह कंद Commissioner को चैक करने के लिए इस्तमाल होती है अच्या अचै感 चैक करने की इसे दिफरेंट एक्षिंस परफॉर्म कर रहा है, मिसाल के तौर के, मैं आज सुभा उठा, तो मैंने सोचा कि यार, कुछ पहन के तो जाना है, यह ना बगर पहने तो बाहर निकलनी सकते गर से, तो क्या पहना जाए, अब यह पहनना भी ज़रूरी है, खिक है ना, और अब खोला तो जी, जो भी तीन-चार टी-शिर्ट सामने नजर आई, अब इसमसे कौन सी पहनी जाए, अब यह एक डिसीजन है, अच्छा, अब वहाँ पर मेरे पास एक ग्रे कलर की टी-शिर्ट मुझे दिखी, डार्क ग्रे जो होती है, एक मुझे दिखी, ब्लैक कलर की टी- तो मुझे ब्लैक जादा नदर आती है, कवर्ट में, अच्छा, तो ब्लैक मैं क्यों नही पहन रहा हूं अच्कल, गर्मी है भाई, हालत खराब होई भी है, चालिस डिग्री हुआ हो है, ठीक है, चालिस डिग्री सेल्सियस पे है, ब्लैक पहनना तो बड़ा हानिकारक हो सक जो लोग यहां ब्लैक पहन क्या है, वो अगर सोच रहे ना क्या आज गर्मी मुझे जादा क्यों लग रही थी तो, इसलिए लग रही थी कि आपने ब्लैक पहना वे, ठीक है, तो मैंने देखा यार के एक औरेंज कलर की भी टीशेट है, जो मैंने रिसेंटली खरीदी है, इसी वज़ा से क्या गर्मियों मैं पहनूंगा मैं इसको, तो औरेंज कलर की डीशेट मैं आज इसलिए पहन कर आ गया, ठीक है, तो यह डिसीजन था, अच्छा अब यह डिसीजन मैंने डेटा की बुनियाद पे लिया, मेरे पास एक डेटा था ना, कि अभी टेंपरेचर क अच्छा इसी तरीके से, अगर मैं घर से निकल रहा हूं, तो क्या मैं अंब्रेला लेके निकलना चाहिए मुझे? ठीक है आगर आज सुबह अगर मैं घर से निकल रहा था तो क्या मुझे अंब्रेला लेके निकलना चाहिए नहीं तो ये मैंने कैसे डिसिजन लिया क्योंकि मुझे पता है यार बारशों का तो टाइम गया अब कोई फॉरकास्ट नहीं है अचा ऐसा नहीं है कि मैं सुबह उटके वैदर की अफ़ोलके मैं तेंपरिचर भी देख रहा रहा हूँ बारशों का भी फॉरकास्ट देख रहा हूँ वह पता है मुझे जस्ट समहाव मुझे वह पता है बाद क्योंके धुमन वेरींते इंट अभी तक दर्यास नहीं हुई है, हिमन के बाद जो सेकंड नंबर पर हो चिंपैंजी है, जो इंटेलिजेंस में सबसे फाद, मतलब हिमन के बाद जो नंबर आता है, वो चिंपैंजी है, ठीक है, और उसके बाद हम है, अच्छा, ऐसा माना जाता है कि होंगे कुछ और एक्ज तो मुझे पता है समहाँ, क्योंकि मैं भई उसी दुनिया में रह रह रहा हूं है, एक ही एक खित्ते में रह रहा हूं, तो मुझे इसका पता है, कि यह अभी आगे क्या होने बाले है, क्योंकि इनसान के दिमाग में भी एक फोर्कास्ट लगावे ना, बंदा शाम को निकल जामने अचानक तोई बंदा आता है तो मैं ब्रेक लगाऊं!! तो ये इक decision है ये एक decision है ये अगर मैं देखता हूं उच्छा है ये रोड खाली है , तो मना धरूड गुरू है ? क्यूंकि मैं ये देख रहा हूं कर रोड खाली है और मैं उस बेस पर decision क regression ले रहा हूं इंसान का जो brain होता है वो exhaust हो जाता है उसके बाद फिर बंदा जो decision लेता है वो सही नहीं लेता है तो हमारे जो ये technology के जो पपा है हमारे स्टीव जॉप्स सब लोग उनको पपा मानते हैं उनको फॉलो गरते हैं सब लोग तो आपने देखा हो गा कि वो अब तो है नहीं वो दुनिया में निकल गए अगर आप उनकी वीडियो देखेंगे न तो आपको वो हर विडियो में एक ही ड्रेस में दर रहेंगे जो आखरी कोई जोल्री नी कुछ भी नी चिज़े सिधे और एक ही चश्मा है उनके पास वही चश्मा आपको वही चश्मा में नदा रहेंगे तो वह उन्होंने ये चक्कर इस वज़े से किया था कि रोज नहीं डिसीजन ना लेना पड़े एक दफ़ा ही डिजाइनर बिठाके ना वह में चाह रहे थे के एपल के एंपलोई के लिए यूनिफॉर्म मनाया जाए ऐसा यूनिफॉर्म जो हर मौसम में और हर जहां वो रहते थे उस खिते के मताबग वो जहां पर जो जो मौसम आते हैं और जो जो सिच्वेशन होती हैं सब में बेस्ट और कपड़ा ठीक है लिडिजाइनर हाय किये थे डिजाइनर हायर करके वो उन्होने एक ड्रेस बहतरी गिसम का तयार किया लेकिन वो ऑन्होने जडिएक्ट कर दिया जाए उस वक्त की जो मतलब हकूमत थी जो क्योंकि वो तो डायरेक्टर्स का चक्कर होता है कि जी वो सब लोग अप्रूफ करते हैं तो को काम होता है क्योंकि एपल कोई एक बंदे की कमपनी तो थी नहीं कभी भी नहीं रही तो वो उन्होंने उसको रिजेक्ट कर दिया उन्होंने मेरे बना दो और मरते दम तक फिर उन्हों खतम नी हुए वो कपड़े इतने उस ने बनवा लिये ने एकी दफ़ा कि मरते दम तक वो खतम नी हुए तो उसका मोटिव यही था कि यह अरब मैं सोच्छना नी पड़ता कि मैं क्या पहन हूँ एकी पहनना है मैंने फिक्स हो तो एक decision मेरा बच जाता है, जो मैं अपने आने वाले मुस्तखबिल के लिए एक बहतर decision ले पाता हूं, या अपनी company के लिए मैं एक decision वो बचा लेता हूं सुबह सुबह. वेल, तो अब question ये है कि decision तो हमें समझ आ गया कि क्या होता है, और real life में decision हम कैसे ले रहे होते हैं और क्या चक्कर है decision का वो तो हमने समझ लिया है, अब जरह हम ये समझ लेते हैं कि software बनाते वक्त या किसी software के अंदर हम decision हमें कब लेने की जरूत पड़ सकती है, ठीक है, मिसाल के तोर पे, अभी हमने ये input output का जो एप बनाई है last class में, इसमें हम क्या करते थे कि ये दो input boxes होते थे हैं हमारे पास, और दोनो input boxes में एक एक number input लेते थे हैं, user से, अब वो number input जाओ हम लेते थे user से, तो हमें एक certain number चाहिए, मिसाल के तोर पे 0 से लेके, और positive integer जो भी अगर बन्दा कोई मिसाल के तोर पे negative input देते है, negative number का input देते है, तो क्या हमारी एप को सही चलना चाहिए, हमारी एप चार गाम करती है, plus minus multiply और divide, minus minus भी तो होते हैं, minus 4 और positive 7, ये दोनों आपस में plus हो सकते हैं, तो यहां तक तो सही है, अच्छा लेकिन एक चीज में पड़ो सकती है, कि अगर बंदे divide कर रहा है, और second वाला number बंदे ने 0 देती है, एक खास situation में मुझे 0 acceptable नहीं है, अगर एक खास situation में 0 acceptable नहीं है, वो भी second input box में, first input box में तो हो जाएगा, क्योंकि 0 divide by 1, 0 ही होता है, ठीक है, लेकिन 0 divide by 0 जो है, वो मसला कर जाता है, तो second वाल पर डिवाइट कर रहा है, and second वाला input अगर 0 है, तो मैं उसको आगे बढ़ने नहीं दूँ, मैं उसको वहीं पर रोग दूँ, ठीक है, या आप किसी और software के मिसाल लेते हैं, अभी मेरे जहन में यार एक तफाक से कोई मिसाल ही नहीं हा लिए, तो मिसाल के दौर पर मैं एक weather app बना रहा हूँ, अच्छा weather app एक web application है, weather app जो बना रहा हूँ, अच्छा तो मैं क्या करना चाहता हूँ, कि weather में आपको temperature मिलता है, इस वक्त बारिश हो रही है, या cloudy है, या windy है, या haze weather है, वह साथ में situation आ रही हो थी, कि अभी ये situation चल रही है, अच्छा तो मैं ये चाहता हूँ, कि अगर weather की situation में लिखा वार है, तो मैं क्या करूँ, बैग्राउंड जो है मेरा, जो मेरे पेज पर जो बैग्राउंड दिखता है, उसमें मैं एक animation चला दूँ जिसमें बारिश हो गी हो, अगर इस वक्त रेनिंग नहीं लिखा वारा, अगर इस वक्त लिखा वारा है कि जी, a storm, तो मैं background जो picture है मेरी screen पर जो खुलती है, उसमें मैं storm की picture लगा दूँ या animation लगा दूँ, अगर windy लिखा वारा है, तो हवा तेज चलती भी एक background में animation लगा दूँ, इसी तरीके से अगर वो clear लिखा वारा है, तो एक clear weather पीछे जो मैंने directly display नहीं करनी, but on a condition, मुझे वो display करनी है, कि अगर जो weather का data है मेरे पास, अब weather का data मैं कहां से लाता हूँ, it doesn't matter, right now, वो हम इंशालला भी API call सीखेंगे, तो उसमें मैं पता चल जाएगा, कि weather का data कहां से हम हासल कर सकते हैं, तो depending on कि क्या weather situation है, इस वक्त मैं एक मु जो keyword है, ये चाहिए होगा, या in general, programming के अंदर मुझे conditional statement का इस्तमाल करना होगा, हर programming language के अंदर conditional statement मौझूद होती है, ठीक है, ये जो चार-पाच, ये पूरा topic ही बलकि ये तमाम का तमाम topic जो यहां लिखा है, ये क्या है, ये programming fundamentals हैं ये, ठीक है, programming fundamentals वो चीजें क्यालाती है जो हर programming language के अंदर सेम होती है, थोड़ा-थोड़ा लिखने का तरीका फर्क हो सकता है, लेकिन वो होती सेम है, हर programming language में, अच्छा, मिसाल के तोर पे, java script के अंदर if-else है, और python में कोई दूसरा होगा इसके लिए, python में by the time if-else ही है, अच्छा, if-else तकरीबन programming language में if-else ही है, क्यों, उसका reason यह है कि वो, c language में इसका syntax यह ही है, if-else, तो क्या कहते हैं, उसको mother of all programming languages माना जाता है, तो यह syntax उन्हों नहीं introduce करवाया था, c language में, तो यह इसको as it is, सब लोगों ने जो है, वो follow किया है, तो बाकी if-else के बाद ना, फिर else-if भी होता है, तो वो python में उसका syntax जोड़ा इनोंने change किया हुए, अलिफ किया हुए, फिर और दूसरी languages में change है, लेकिन if जो है, तकरीबन सब में syntax भी इसका same है, well, तो syntax different हो सकता है, लेकिन programming fundamental में जो जो चीज़े हम पढ़ रहे हैं, यह हर programming language में आपको same मिलेगी, conceptually यह बिल्कुल same होती है, ठीक है, पास grinder जरूर होगा, लोह को काटने के, अब चाहे वो लोह से chair बनाता हो, चाहे वो लोह से कोई plant बनाता हो, बहुत बड़ा, चाहे वो लोह से कोई decoration piece बनाता हो, ठीक है, तो programming language जितनी भी होगी न, आप समझ लें कि यह हतौरी, यह grinder, यह re, और यह keel, और यह screw, यह इसके basic tools हैं, यह toolbox है, आपका basic, कोई भी programming आपने करनी हो उसके लिए, अच्छा, तो हम आके अब ज़रा एक folder बना लेते हैं, जिसमें हम क्या लिख देते हैं, es6 condition checking, अच्छा, एक दोस्त में सवाल किया था, कि यह type module जब हम लगाते हैं, तो उसमें cross origin का error क्यों आ जाता है, ठीक है, तो वो हम जब library include करेंगे न, तो हम जब देख लेंगे, अभी क्यूंके हमने कोई library इसमें include नहीं किये, तो अभी मेरे खाल है, वो discussion करने का फाइदा नहीं है, ठीक है, और बात वैसे obvious है, कि यह type module जो हम लगाते हैं, तो यह es module, es6 का जो यह निया वला वरजन है, es module जिसको कहते हैं, इसमें privacy को उज़रा है, उनने priority दिये, तो वो इस वज़रा से जो है, error आ जाता है, तो वो चक student origin से आ रहा है, तो आपको यह तो mention करना पड़ेगा, यह तो जहां से आ रहा है, उनको mention करना पड़ेगा, ठीक है, तो यह वला चक्कर है, और अगर यह आप वैसे ना भी आपने लगाया हो ना यह, तो जो आप htp request करते हैं, जिन लोगों को पता हैं, वो बाकी लोग ठीक है, लेकिन इसमें जरा वो और जादा देता है, पहले से भी जादा यह वाले मसले देता है, ठीक है, और यह error जो असल में होता है, error इसलिए होता है, कि आपको वो रोक ले पहले ही, आपको यह ऐसा काम करने जारे है, जो in future आपको problem देगा, तो उसके लिए आपको पहल लगा दिया, if, और इसके अंदर एक variable बना देता हूँ, let a equals 20, यह a नहीं बलके इसको मैं temperature ही कर देता हूँ, क्योंकर temperature की बात चल रही है, अच्छा जी, अब मैं यहाँ पर आगे क्या बोलता हूँ, if statement के अंदर, कि अगर temperature बड़ा है, temperature बड़ा है अगर 30 से, तो screen पर क्या प्रेंट कर दो, console.log, weather is hot, ठीक है, यह मैंने एक basic if statement लिखी है, इसको मैं explain कर देता हूँ, अब line by line, यह जो if लिखा हूँ है, यह keyword, keyword के बारे में आप लोगों को पता है कि जैसे English में हम जब बात करते हैं, और उर्दू में जब हम बात करते हैं, तो इसमें हम बोलता हैं, sentences, ठीक है, तो sentence, programming के अंदर वो sentence क्या होता है, उसको कहते हैं statement, जैसे यह एक line जो लिखी हुए, this line is one statement, यह एक जुमला है, जावास्क्रिप्ट के अंदर लिखावा जुमला, ठीक है, इसी तरह यह जो लिखावा है पूरा, this is another statement, तो यह एक जुमला है, जो जावास्क्रिप्ट की जुबान में लिखावा है, अच्छा, हमारा जो जुमला होता है, वो मिलता है, वर्ड से मिलके बनता है, कि अगर मैं कहता हूँ कि तुम कहां जा रहे हो, तो यह तुम और कहां और जा रहे हो, यह वर्ड हैं, जिन से मिलके जुमला कंस्ट्रक्ट होता है, तो जावास्क्रिप्ट के अंदर या किसी भी प्रोग्रेमिंग लेंगविज में, की वर्ड से मिलके जुमला कंस्ट्रक्ट होता है, ठीक है, की वर्ड से मिलके कोई variable नहीं बना सकते हैं अगर मैं चाहूंगा ना कि यहां पर मैं if के नाम से कोई variable बना लूँ तो this is not allowed ठीक ही आपको error देगा ultimately है यह reserve keywords है इसके नाम से आप कोई variable नहीं बना सकते है अपना variable आपने बनाना है तो reserve keyword को छोड़ के आपने दूसरा इस्तमाल करना होगा अच्छा तो यह if जैसे ही आता है उसके बाद जो इसका syntax है अच्छा syntax क्या चीज होती है जब हम जुम्ला construct करते हैं अंग्रेजी में या उर्दू में तो हमारी grammar होती है ना खास अंदाज में जुम्ला construct करते हैं ठीक है अगर मैंने पूछना है किसी से के वह कहां जा रहा है तो मैं क्या बोलूँगा पहले तुम बोलूँगा तुम कहां जा रहे हो ठीक है अब मैं यह नहीं कर सकता है कि मैं तुम को बाद में ले जाओं यह जा रहे हो को पहले ले आँ कि जा रहे हो तुम कहा तो बहाई इसमें भी क्या होता है एक दट ग्रेमर्ण होती है जिसको हम कहते हैं सिंटक्स तो वो grammar हमने इसके इंदर follow करनी होती है तो grammar क्या बोलती है कि इफ के फॉरण बात क्या आना चाहिए ये parenthesis open और ये parenthesis close आना चाहिए और इन parenthesis के दर्मियान में एक अदद condition मुझे यहाँ पर देनी पड़ेगी ठीक है एक अदद condition मुझे यहाँ पर देनी पड़ेगी अब ये condition जो है अगर true होगी तो ये body है यहाँ से लेके यहाँ तक body है ये भी हमें syntax बताता है कि यहाँ पर से curly bracket शुरू होगी curly bracket close होगी और ये between the curly bracket जो भी code लिखाब होगा अभी मैंने एक line का code लिखा है यहाँ पर एक दो line भी हो सकती है 10 line भी हो सकती है 10,000 line भी हो सकती है इस bracket के दरम्यान में तो अगर तो ये condition true होगी तो ये if की bracket इसको कहते है if की body तो if की body को ये run कर देगा अगर तो ये condition false होगी तो ये if की body को run नहीं करेगा, बलके इसको skip करके और अगली line में आ जाएगा, line number 17 में और कुछ भी screen पे print नहीं होगा, इस condition में, अच्छा, अब ज़रा ये समझ लें कि यार, ये जो दर्मियान में condition लिखी विया ना, इसका क्या चक्कर है, ये दर्मियान में condition लिखी विया है ये मैंने कैसे लिखी है और इसका क्या चक्कर है, इसका चक्कर ये है मेरा भाई, कि if को जो है न, ये condition असल में चाहिए ही नहीं, if को चाहिए या तो true, ठीक है, और या तो false, that's it, इसको कोई दूसरी चीज नहीं चाहिए, आपर, true false के लावा इसको कुछ और नहीं चाहिए अच्छा, लेकिन अगर मैं यहां पर लिख दूँ, हाथ से false लिख दिया है, मैंने, मैंने इसको हाथ से false लिख दिया है, अब जब भी मैं this code को run करूँगा, क्या होगा, ये false ही रहेगा हमेशा, ये कभी change थोड़ी होगा, तो ये condition checking तो होई नहीं, condition checking जो मकसद थी, वो होगी, data change नहीं होगा, तो condition भी change नहीं होगी, ठीक है, मिसाल के दौर पर 20 को अगर 200 कर दे, तो condition change हो जाएगी, ठीक है, तो इसको जहाँ पर चाहिए true या false, लेकिन हम कभी भी इस तरह direct true या false यहां पर नहीं लिखते हैं, हम यहां पर लिखते क्या हैं हमेशा, कोई ऐसा हम यहां पर expression लिखते हैं, जो ultimately evaluate होता है true या false पर, हम यहां पर क्या लिखते हैं, कोई ऐसा expression लिखते हैं, जो ultimately evaluate होता है true या false पर, मिसाल के गौर पर मेरे पास यहां पर एक expression जो लिखी वी है, यह क्या expression है, इसको किस तरह का expression कहूंगा, एक तो हमने पढ़ा था math expression, तो यह ज क्या यह math expression है यह कौन सा expression है कौन बतायगा logical expression है किसने बलाई यह ठीक है इसको हम logical expression कह सकते हैं यह comparison expression भी कह सकते हैं झाइट है वैसे तो यह operator गोई है वो logical operator नहीं है लेकिन still इसको हम logical comparison कह सकते हैं क्योंकि इसकी base पे मैं एक logic built कर रहा हूँ यह somehow true or false जाएगी ठीक है तो इसको logical expression या comparison expression इसको मैं कह सकता हूँ अच्छा अब चक्कर क्या होता है देखो यह जो यहाँ पर बात लिखी विए न यह जो operator है इस operator को क्या कहते है math में greater than कहते है ठीक है अच्छा मुझे वैसे बड़ा मसला होता है इसको greater than और smaller than में मैं confused रहता हूँ मैंश्या तो मैंने अपने लिए एक हल निकाला वह है वह हल क्या है कि जी अगर यहाँ पे न अगर तो equal है तो इसका मतलब है दोनों साइड equal है ठीक है अगर एक साइड पे कम हुआ होगा है इस तरफ तो यह indicate कर रहा है कि इस तरफ की value जो वह कम है और इस तरफ की जाद है यह indicate कि जैसे वह volume का knob होती थी पुराने tv में या radio में कि जी वह उस पर बना होता था था ना कि इस तरफ घुमाएंगे आप तो volume कम होगा इस तरफ घुमाएंगे तो volume बढ़ेगा वह कैसा होता था एक तरफ से nox ही होती थी और दूसरी तरफ से मोटा होता था तो यह kind of वह वाली चीज है लेकिन जरा वो उन्होंने इसको घुमा दिया ठीक है यह मतलब originally यह ऐसा होगा नहीं I think यह operator जो चोंच वाला operator है यह originally मेरे ख्याल में यह कुछ इस तरह का होगा तो equal में जो यह बोलता है कि बाई दोनों साइड equal है और originally नहीं मेरे ख्याल में वह operator होगा वो क्या होगा कि एक तो यह ऐसे है और वो दूसरा कुछ ऐसे होगा इस तरह का लेकिन वो क्योंके लिखने में फिर वो यह ऐसे करके लिख देते होंगे लोग इस तरह वो जो जो आपरेटर ही आइस ता इस ता चेंज होगा तो अगर एक वालियम की नॉप बनी विए यहां पर और उसके ओपर यह निशान बनावा है तो इसका मतलब क्या है क आप वालियम को अगर इस तरह गुमाओगे तो यह बढ़ेगा इस तरह गुमाओगे तो वालियम कम होगा ठीक है तो यह काइंड ओफ वही वाली चीज है तो इसको इस तरह से याद रखता हूँ मैं कि जिस तरफ यह चोंच बनी विए ने इसकी तो उस तरफ यह इंडिके तो यह जो इंडिकेट कर रहे है जो बात कि इस तरफ कम है और इस तरफ जादा है अगर यह बात true है तो यह evaluate होगा किस पर true पर evaluate होगा या अगर technically मैं कहूं तो यह true return करेगा ठीक है यह क्या करेगा true return करेगा अच्छा कैसे return करेगा भाई सबसे पहले तो यह variable है यह अपनी value return करेगा यहाँ आ जाएगा 20 return करने का क्या मतलब है कि वह चीज खुद हट जाएगी और वहाँ पर उसकी value आ जाएगी ठीक है अच्छा अब जब यह दोनों आपस में execute होंगे तो यहाँ पर क्या return होगा यहाँ पर true या false return होगा तो इस case में यहाँ पर true return हो जाएगा ठीक है क्योंकि जिस तरफ वह कम indicate क चोटा होता है ठीक है यह boolean value true यहाँ पर return होगी अच्छा तो इस तरह से यह if क्या होगा चल पड़ेगा अच्छा अगर यहाँ पर मैं इसकी value कर दूं 40 ठीक है तो अब यहाँ पर 40 return होना शुरू हो जाएगा और इस तरफ यह indicate कर रहे है कम है इस तरफ इंडिकेट कर रह अच्छा यह बात समझ आ गई है मैं अच्छा कितने लोग हैं जिनको इतना पहले से आता था जबरदस्त अच्छा यह नि जावास्क्रिप्ट आप लोगों को आती है कितने लोगों को जावास्क्रिप्ट आती है अच्छे से एक दो तीन चार पांच छे साथ आर्ट नौ दस ग्यारा वारा अच्छा अब जो मैं बात पूछने लगा हूँ वो सिर्फ उसी को जवाब पता होगा जिसको जावास्क्रिप्ट आती है ठीक है और शेदाद को मैं डिस्कौलिफाय कर रहा हूँ कि भाई शेदाद इसका जवाब नहीं दे सकते क्योंकि उसको मुझे पता होगा अब मुझे बताओ कि यह इफ चलेगा मतलब यहां पर क्या रिटरन होगा ट्रू होगा फॉल्स होगा इफ चलेगा नहीं चलेगा एरर आ जाएगा और क्यों यह बहुत ज़रूरी आइटम है अगर यह आपको नहीं पता है तो आपको इफ एल्ज नहीं पता है इस यह चल जाएगा क्योंकर टूथी वैल्य है हाँ और आपको नो लोग क्या ओपीनियन दें अब में और कोई सही गलत नहीं है देखो क्यों सब्सक्राइबाइबाइब क्या होता है क्यूं अब भी कह रहें कि टूथी वैल्य होने कि वैसे ही चल जाएगा जी फाल्सित वैल्य होता है अगर मैं ऐसे लिख दूँ अगर के नेम लिख दूँ और यहां पर लिख दूँ में कैट और मैं यहां पर आगे कैट लिखूं तो आप कहरें चल जाएगा नेम लिखूंगा तो चल जाएगा लेकिन डाइरेक्ली कैट लिखूंगा तो नहीं चलेगा दोनों में चल जाएगा। क्यों? अच्छा आप जो कह रहे हैं दोस्त के भाई वैरियेबल का नाम लिखूंगा तो चलेगा लेकिन डायरेक्ट अगर मैं लिटरल यहां पर लिखूंगा तो नहीं चलेगा। ऐसा क्यों? और किसी का कोई उपीनियन है भाई? कोई ऑपरेटर नहीं है? सब्सक्राइबल कोई अच्छा वैल मैं वापस यहां पर कैट को ले आता हूँ अच्छा अगर मैं कैट की जगापे जीरो लिखूंगा अभी हम दोनों को चलाकर देखेंगे अगर मैं कैट की जगापे यह एक नमबर लिख दो मैं जीरो अब क्या खियाल है? आपको क्या खियाल है? अभी भी चलेगा तो जिन लोगों ने ट्रूथी फॉल्सी का जिकर किया उन्होंने बिल्कुल सही जवाब दिया देखो जावा स्क्रिप्ट के अंदर ना क्या होता है कि देखो इफ की बॉडडी में यहाँ इफ की जो कंडिशन वाली जगह है यहाँ पर इसको चाहिए होता है बूलियन ठीक है यह दनी ट्रू या फॉल्स अगर तो जो चीज यहाँ लिखी विया एक्स्प्रेशन अगर वो इवैल्यूएट होती है ट्रू फॉल्स के लावे किसी और चीज पर ठीक है मिसाल के दौर पर मैंने कोई ऐसी चीज लिखी जो इवैल्यूएट हो गई जैसे के मैंने यहाँ पर नेम लिख दिया तो नेम इस गॉना रिटर्न फॉल्स या इस ट्रेंग वैल्यू मैंने यहाँ पर डारेक्ट लिख दी तो अब इफ को मिल गया एक अधर इस क्या करेगा इफ उसको गनवर्ट करने की कोशिश करेगा बू होती है ऐसा धो नहीं है ऐसा तो नहीं हो सकता है ना घे तो पता ही मिया इसको तो तीन स्की कोड़ा पता है यह यह वो युदिख पता है घंप तो इसका ऐन vi sap में साथ एसी वेल्यыт हैं जिनको false values consider किया जाता है तो अगर तो ये उन में से कोई होगा तो क्या करेंगे इसको इसको javascript जो false में convert कर देगा और अगर उसके इलावा कोई भी तीसरी value होगी यनि 7 के इलावा कोई भी और values होगी उनको वो true में convert कर देगा ठीक है अच्छा वो कौन सी हैं 7 values आप गूगल पर जाके लिखेंगे false values और javascript तो आपका ये mdn का ये document आ जाएगा पहले नमबर पे और ये हैं वो 7 values जो false consider की जाती है जिसमें null शामिल है जिसमें undefine है false itself उसमें शामिल है false is a false value nan करके होता है nan क्या होता है not a number कि जब आप किसी number को parse करते हैं किसी string को parse करते हैं आप number में हलागे वो number नहीं होता है उसमें a b c d शामिल होती है तो वो उसको कहता है जी not a number है nan का error आजाता है ठीक है ये भी एक data type है undefine भी data type है नल भी data type है अच्छा उसके लावा 0 evaluate करेगा false पर ठीक है यहाँ पर आप देखें 0 false evaluate अच्छा 0 किसी भी form में हो positive 0 हो या negative 0 हो ठीक है आपको पता है 0 दोनों form में हो सकता है positive भी हो सकता है negative भी हो सकता है वैसे real life में जो 0 होता है वो positive होता है ठीक है नहीं 0 positive होता है 0 negative नहीं होता कैसे बहला, math भी थोड़ी थोड़ी से गानी पड़ेगी, zero positive कैसे होदा है तुम बादाब? अच्छा, तो देखो भाई, आज एक तुम्हारे पर मैं fact आया कर दूँ, कि जिस bottle पे लिखा हो जाया, zero percent alcohol, इसका मतलब पर उसमें alcohol मौजूद है, ठीक है, क्योंकि zero is a positive number, अच्छा, math में थोड़ा सा, अच्छा, मुझे ना math इतनी आती बाती है नहीं वैसे, ठीक है, लेकिन वो zero percent लिखा गया लेकिन वो precision points नहीं लिखे होते उसके आगे, जिरो point के बाद कुछ नहीं लिखा होता है, अगर मैं यह बोलू 0.0000001 तो अब यह positive हो गया, तो zero is a positive integer, ठीक है, प्रोग्रामिंग में भी zero positive होता है, अगर zero के point में सारी zero हो, तो यह वाला चक्कर है, ठीक है, तो जितने भी लोगों नहीं यह 0% लिखा होता है तो असल में उसमें अल्कोहल मौजूद होता है, ठीक है, वो कुछ, क्यूंकि एवन दो कि आपके जो जूसे होता है, उसमें भी प्रिजर्वेटिव तो दलेगा ना भाई, वरना एक mango का जूस बना गया रखो तो दर और बगएर डिफ्रीजर के या बगएर रफिक जूरेटर के उसको आप रखते हैं ज़रा च्छे गंटे रखें भार हालत देख लें पर इसकी क्या होती है, लेकिन नैसले का जो mango juice और apple juice है, वो आप रखें तीन दिन भी रखें और दस दिन भी रखें उसको भाहर, उसका जो जो एक महीना बहार रखने से भी खराब नहीं होता है, तो एक तो उसको करते हैं एर टाइट और दूसरा उसमें डालते हैं preservatives, यह सब करते हैं, जितने juice वालें यह सब करते हैं, तो जब तक उसमें preservatives नहीं डेलेंगे ना तो preservatives के बगएर मसला हल नहीं है, और preservatives क्या होते अल्कोहल तो खेर नहीं अब यूज करते हैं लेकिन उसी के वेरियंट्स होते हैं अलग अलग ठीक है वो इथाइल, बुटाइल, फिनाइल पता नहीं और क्या किया है। अजीब अजीब से नाम होते हैं, अच्छा वो नाम भी लिखते हैं, वो लिखते हैं कोड, आप गूगल करेंगे तो फिर निकलता है, वेल, तो ये एक ऐसे मैंने अलग से बात बता दी, अच्छा जीरो नेगेटिव कैसे हो सकता है, क्योंकि ये कह रहा है, जीरो कर दिया मैंने, जीरो को तो मैंने पॉजिटिव करवा दिया, अब नेगेटिव कैसे होगा ये जीरो, 40 को 30 से करेंगे मैनस 10 के मिल रही है तो उसके महिए जायद के रहा है कि मैनस 0,0 से नीचे होगा और 0.0001 से भी नीचे होगा अच्छा अगर मैं मेरे पास एक value है 0.001 ठीक है दो तीन precision points है 0.001 minus 0.005 अब क्या answer आएगा इसका minus 0.004 minus 0.004 तो अगर precision point के इलावा देखूं तो मैं क्या ही है सिर्फ 0 ही है और है minus 1 तो 0 minus में इस तरह से हो सकता है ठीक है real life में भी हो सकता है और programming में भी हो सकता है तो खेर तो अब मिसाल के दौर पे अगर मैं वह वाली value देता हूना के minus 0.004 तो उसको भी फालसी value consider करेगा और यह 0 N जो लगावा है यह big integer है जो दोस्त ने जिगर किया था तो हमने यह पर देख लिया था ज़रा सा कि जिए big integer एक निया मंजने निया अड़ किया है निया तो नहीं है खेर टाइम हो गया इसको मैंने तो यह carrot लिखा था तो यह positive था यह truthy value था अगर मैं इसको empty string कर दूँ तो यह फालसी बन जाए ठीक है अच्छा इसी तरह number के अंदर ना सिर्फ 0 फालसी है सिर्फ 0 फालसी है अगर 0 के लावा मैंनस 1 लिखू मैं तो अब यह truthy है ठीक है यह इसके अंदर मैं 200 लिखू तो यह भी truthy है यह minus 345 लिख दूँ तो यह भी truthy है यह positive और minus positive और negative के जितने भी number है सिवाए zero के वो सारे के सारे क्या है truthy values है ठीक है अब इसको तरह एक दफा हम चला के देख लेते हैं कि जी cat लिखने से अब यह क्या करता है चलता है के नहीं चलता है चला के देखने की तो इसको जरूत नहीं है हमने इतनी detail में इसको cover कर लिया कि वो अब आपको क्या करना है इसको dry run करना है अपने brain में ठीक है weather is hot जो हमने प्रिंट किया था वो लिख आ गया ठीक है इसी तरह अगर मैं इसमें आगे लिख देता हूँ अब zero बलके empty string empty string पर यह कुछ भी नहीं करेगा refresh किया मैंने कुछ भी नहीं आ रहा है अपर ठीक है अब मैं इसको zero लिखोंगा तो भी यह false इसको consider करेगा ठीक है जीरो पर भी यह false value है तो सबको समझ आगे यह कैसे चक्कर चल रहा है अच्छा अब हम आ जाते हैं इसके अगले पड़ाओ पर आ जाते हैं वापिस इसको मैं कर दता हूँ तो हम टेम्प अगर बड़ा हो 30 से तो वैटर रिज़ुट अब इसका अगला पड़ाओ ऐल्स अच्छा बाई दवे इस पे हमने एक दफा चला के नहीं देखा थीक है अगर टेम्प बड़ा हो 30 से तो यह वैटर रिजुट करेगा तो अभी यह नहीं है तो अभी कुछ भ अच्छा अब इसका अगला बढ़ा है भाई एल्स अच्छा एल्स लगाना जो है वो ऑप्शनल है लेकिन जहां पर आपको एल्स की जरूरत होती है वहां पर बगएर एल्स के काम नहीं होता है जैसे मैंने अभी अब इस नहीं लगा यह तो सही चल रहा था कंडिशन भी सही चेक कर रहा है तो कुछ अख के चल रहा है लेकिन एल्स की जहां पर जरूरत होती है वहां पर आपके लिए एल्स लगाना जरूरी हो जाता है मिशाल के दौर पर अगर तो भई वैदर अगर 30 से बड़ा दो मैं कहा रहा हूँ हॉट से चोटा सब् thumb हो नहीं होती अगर यह कंडिशन टु नहीं होती है तो स्क्रीन पे कुछ प्रेंट ही नहीं होता तो मुझे इस्टिल स्क्रीन पे कुछ तो बढ़ाना है ना यूजर गो के यार आप Whether जाने के लिए कर रहा हूं कि कुछ काम हो रहा है काइंड ओफ यहां पर ठीक है, इस console.log की जगा अगर यूजर को आपने दिखाना है तो आप क्या करेंगे, इस अपने लेना है, ऐसा ना हो कि कोई assignment बना कर ला है और उसके अंदर यह लगावा हूं, जितने भी लोग आप मेंसे assignment बना रहे हैं, यह console.log पर रिजल्ट अगर प्रिंट किया हो ना आपने तो यह acceptable नहीं हो गया अगया अगया तो इसी तरह से आपने input लेना है, और उसी तरह से आपने output दिखाना है, मिसाल के दौर पर यहां पर जो मैंने input है, उसको hard coded consider किया हो है, कि यह temperature मेरा input है, लेकिन यह temperature input नहीं है, यह hard coded value है, तो आप जब यह वाली एप बनाएंगे, condition checking वाली, तो आपने user से input लेना है, ऐसा वाला input अगर किसी ने लगाया ना तो यह acceptable नहीं होगा, हाँ, fix नहीं करना है, user से आपने real input लेके, उस पर condition checking लगाके और उसका output आपने screen पर display करना है, console के उपर display करके आपका acceptable नहीं होगा, इसलिए मैंने वो input output एक class पूरी लगाके उसको cover कर लिया, ताकि वो हमेशा के लिए आपके बास एक guide आजे, ठीक है, उसका code भी यहाँ पर मौझूद है, यह code GitHub में push हुआ है, अगर किसी को वो code का access नहीं है, या पता नहीं है किसी को कहाँ पर push हुआ है, तो आप मुझसे पूछ सकते हैं, मैं आपको बता दूँगा, ठीक है, सब लोगों को पता है ने, GitHub की repository कौन सी है, जहाँ पर हम push करते है, तो आप मेरी मेरा नाम लिखेंगे, आप GitHub लिखेंगे साथ, मेरी profile आजएगी GitHub की, वहाँ पर आप जाएंगे, और आपको, मेरे खाल है, बैश 3, chatbot नाम रखे है इस तरह हमने कुछ, तो वह आपको मिल जाएगा, अच्छा, तो जी इस की body जहाँ पर खतम होती है, वहीं प की है ना, यहाँ से शुरू होना चाहिए, आपको, और बोलते हैं कि भाई ऐसे जहाँ पर लजए है वह बी ऐसे होना चाहिए, आपको, अबब पता नहीं हो तो वह भी नहीं रहा इसमा, वह बोलते हैं वह बहुत जादा भी अगर कर दिया मैने, तो मैं इस तरह करूंगा, इस से आगे नहीं बढ़ता मैं, ठीक है, वो बिलकुल इसको नई लाइन में करना है, वो ऐसा लगता है कि कुछ वर्टिकल ही कोड लिखा हुए, वर्टिकल फील करता है कोड न, अच्छा खेर, तो जहां पे मेरे इफ की बॉड़ी खतम होती है, वहां पे मैं क्या कोड़ी खार तो आगे वहायदी न, अब न, अपकर फी ऍसे कोड़ीत करिकल से घ्रटिकल को एक वक ही के ऊचेजो काट है जोड़ी खाछा है, भ्याकर इस सब्साइगा यह नहीं खाविआ मंह उताओ झाण अब हमारे पास एक और है आइटम, इसका अगला पढ़ाओ, जिसको हम कहते हैं, else if, अभी हमने पढ़ा if, फिर हमने पढ़ा else, अब हम पढ़ने जा रहे हैं, else if, ठीक है, else if कुछ भी नहीं है, इन्हीं दोनों को chain करते हैं, मजीद आगे, अच्छा तो मैं क्या करूँगा, मि else if की मुझे जरूरत कब पढ़ेगी, else if की मुझे जरूरत उस वक्त पढ़ेगी, जब condition मेरे पास multiple conditions है, मिसाल के दोर पे अगर temperature 30 से बढ़ाया, तो मैंने कहा दिया weather is hot, और temperature अगर 30 से चोटा है, यानि जाहर है जब अगर true नहीं हुआ तो ये else चल जाएगा, तो अब मेरे मेरे पास दो ही situations है इस case में, लेकिन अक्सर ऐसा होता है कि मेरे पास 2 situation नहीं होती, बलके 2 से जाधा होती है, तो मैं अभी assume कर लेता हूँ मेरे पास 3 situation है, एक hot weather, एक normal weather और एक cold weather, तीन situations है, अच्छा cold weather कब होगा, मैं ये assume करता हूँ कि अच्छा जी अगर 20 से अगर नीचे हो जाता है, तो cold weather, अब वो मुझे यहाँ पर cold करना है, 20 से अगर, छोटा हो जाता है temperature, तो मैं उसको cold करना चाहता हूँ कि जी उसको cold weather बताए, उसको normal ना बताए, अभी तो वो इसको minus 200 भी लिखूंगा तो वो normally बताएगा, ऐसा ही होगा, अगर मैं यहाँ पर आके minus 200 भी लिखूं तो, यह उसको normal बताएगा, बोलेगा भई, normal है weather, हाला कि normal, नहीं है यह, तो, अब मेरे पास, मिसाल के दोर पर फिलाल जाना, तीन situation आ गई है, कि जी अब मैं इसको लिखता हूँ कि 19, तो 20 से छोटा है, तो इसको अब मैं क्या दिखाना चाहरा हूँ, कि यह जो ह अब मैं एक इफ लगा दिया, और यहाँ पर मैं एक condition और लिखता हूँ, अगर पहली वाली true नहीं होती ना, तो यह दूसरी एक और condition में है, डालूंगा, चल यार इसको भी देख ले वाई, अगर यह true है, तो यह वाली body चला दो, और फिर ultimately मैं नीचे एक else भी लगा सकता ह कि अगर उपर दोनों true नहीं होती, तो यह else लगा दो, अच्छा यह वाला else इस्टिल, वो है मेरे पास, optional है, तो इसको मैं भी नहीं लगा रहा है, ठीक है, लास्ट वाला जो else है, वो हमेशा मेरे पास optional होता है, तो मैं as a last resort उसको कर रहा होता हूँ, अच्छा, अब मैंने क क्या मतलब है, नहीं, कि जो input मेरे पास आया है user का, वो कहां से कहां तक हो सकता है, अच्छा, 30 से तो वो छोटा है, ठीक है, यानि वो 29 हो सकता है, 28 हो सकता है, और, यानि 29 से लेके 0 और फिर minus की जो सारी value है, वो सकता है, अच्छा, अगर मैं यहाँ पर आके अब यह वोलू कि टैम्प अगर बड़ा है, किस से, 20 से, और मैं यहाँ पर आके बोलूँ कि weather is normal, तो यह सही लगा है, गलत तो नहीं लग गया ही, और मैं लास्ट मैं लगा दूँ, lz यहाँ पर, और मैं लगा दूँ कि जी console.log weather is cold, तो अब यह condition विल्कुल सही हो गई है, यहाँ में कोई गड़बड़ है, क्या गड़बड़ है, elsef में क्या गड़बड़ है, तो दोनों match हो जाएगी, अगर मिसाल, आद दोस्त यह कह रहे हैं कि अगर मने 40 लिखा यहाँ पर, तो यह तो यह भी true हो जाएगा, यह भी true हो उपर वाली चलेगी और फिर नीचे वाली का क्या होगा इसका, इसको हम क्या बोलते हैं, chain statement, ठीक है, इसको हम क्या बोलते हैं, chain statement, chain statement की अच्छी बात यह होती है, कि अगर कहीं पे भी, जैसे इसमें chain में तीन कड़ी लगी वी है, chain क्या होता है, कि वो कड़ी को मिला मिला के और वो पूरा बर chain मना देता है, तो kind of यह एक कड़ी है, दूसरी कड़ी है, और यह ती देगा, आगे उसको check नहीं करेगा, ठीक है, अगर पहली वाली true नहीं होती है, तो फिर यह दूसरी पर जाएगा, अगर दूसरी true हो जाती है, तो यहां पर break कर देगा, तीसरे की तरफ move नहीं करेगा, अगर यह दोनों true नहीं होती है, तो फिर तीसरे, अगर कोई है तीसर लगा जेए ना मैं यहां पर भी एक condition देदी कि टेंपरेचर अगर 20 से बड़े पर तो मैंने यह कर दिया और मैंने का कि यार अगर टेंपरेचर जो है न छोटा है अगर ठीक है 21 से अगर छोटा है तो यह सेम बात मैंने लिख दी लेकिन इसका मेरे खैले कोई फाइदा नहीं यहां पर सिर्फ मैं लिखता तो वह भी चल जाता है ठीक है सिर्फ लिखना है यहां पर मेरे खैले इनफ है अच्छा यह सब लोगों को समझ आ गया है इसमें किसी का कोई question कोई सवाल तो नहीं है इतने में फिर हम इसकी chain को थोड़ा बढ़ाते हैं अभी तो दो situation है हमारे पस अभी हम इसको तीन situation और चार और पांच और छे पर लेके जाते हैं किसी यहां तक किसी का कोई question तो नहीं है सब लोगों को समझ आ रहा है if else चक्कर okay है सबका अच्छा अब मेरे पास एक situation और है कि यार अभी तो 20 से छोटे पर मैंने कह दिया तक मैंने कहा कि 20 यह 20 से बढ़ा है तो नॉर्मल है और 20 से छोटे पर चलता है else कि 20 से छोटे पर जो वैदर इस cold अब वैदर एक हत तक ही cold रहता है ठीक है 10 डिग्री हो जाएगा 5 डिग्री हो जाएगा 0 डिग्री हो जाएगा लेकिन 0 के बाद जो हो फिर वो थोड़ा मसला होने शुरू हो जाता है और एक certain point पर आके यारी माइनस 10 वगर पर जाके वो deadly हो जाता है घ्यिक हमारे रीजिन पेसे वैसे ड़र वार्फटी मिनस 10 रहता है लोग रहते हैंसमेव भी माइनस 40 गहर नि रहतेख भी नोग रहते हैं माईनस 40 डिग्री तक भी नोग रहते हैं वाई उसमएभी झाज़न रहते हैं और थो इन तो माईनस 40 अगर किसी को aiden नीए के कितना होता है तो अगरा मैं रेफरेंस के लिए बता रहा हूँ कि आपका जो डिफ्रीजर होता है जो फिरिज का उपर वाला इससा होता है उसके अंदर जो टेंपरेचर होता है वो जीरो डिग्री से उपर ही होता है जीरो डिग्री नहीं होता है उसके अंदर उसमें जीरो डिग्र से उपर होता है क्योंकि वो constantly वो मिसाल के तौर पर छे डिग्री है वो constantly छे डिग्री रहता है तो इसलिए वो ultimately बरफ जमा देता है अगर आप अपने डिफ्रीजर को फुल पे भी कर दें उसमें एक नॉब होती है न फुल पे करनेंगी तो आप फुल पे करने हो जक्ति हैं तो माइनस 10 यह माइनस 14 जो होता है उसमें असमें हालत ऐसी होती है कि आप जब रात को सोते है न गाल Passion वो पानी के फाली खाली करना होता है पाईट में अब ये प्रोसेस है ये मतलब एक ऐसा बंदा जो हमारे काराची में रहावा बंदा है उसके लिए सोच भी नी सकता कि यह साइसीन होगा तो वह करते किया है कि जाते है चट पे जाके वह टांक का जो में वाल इसको बंद करते जो वो बरफ से जमे ना, तो यह आम तौर पे हमारे हैं, जो सब खाली करके सोते हैं, जो धंडे लाक हैं, वारे हां, बरी बरी और जया रड़ा सब, उसमें खाली करते हैं, उसके लावा, जो आप की गाड़ी का रेडिएटर होता है, उसके अंदर जो पानी होता है, वो तो जम जाएगा, और जैसे बोतल फ्रिज में जमती है तो फट जाती है जमने के बाद थोड़े जनों में, अगर बोतल को एक आद अफते छोड़ दें तो अल्टिमेटली वो जमते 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 फट जाती है, तो राट में फट जाता है, जो भी बंदे जाते हैं नहें, ज्यादा तर बर्फानी अलाके में जिनको शौफ होता है, हम अपनी गाड़ी लेके जाएंगे, उनके साथ पहला काम यही होता है, रात को वो सोते हैं, आगले दिन रेडिटर फटावा होता है, तो उसके अंदर एक सॉलूशन होता है, उसक जमता है नहीं है, उसमें थोड़ी पोटेंशल आ जाता है कि वो माइनस चौदा पंदरा बीस तक जो है वो समाल लेता है, ठीक है, तो बहुत सारे मसले हैं भाई, सुबाट के पानी जो है आपको बाल्टी में उसको कैरी करना होता है पानी वो पानी को गरम करने के मसायल ब बाल्टी में तो आप जाओ गे वाश्रों वरना निकलो अजासे तरह के मामला आता है, जो रस्ते जो है त्रेवल करने के अपे उस रस्ते पर कल्मा पढ़ की बंदा बैठे बस बस ऐसे गिर रही होती है फिर वो दिख रहा होता है सामने के इतनी खाई है, रोड अलग और आरस्ते में फिर गाड़ियां भी दिख रही है आते जाते कि अच्छा यह गिरीव यह गाड़ी, यहां बंदे मरे होंगे, पूरी पूरी बसें गिरीव ही दिखती है, अपना यही फ्यूचर आपको नजर भी आ रहा होता है कि हो सकता है, तो आप बड़े करीब से जो ह हाथ में लेके जानी बड़ती है, तो भी जो भी लोग कॉमपैरिजन करते हैं कि हम सुट्जर लेंड से भी जादा अच्छा हमारा होगा खुबसूरत, लेकिन भाई जब तक कन्वीनियन्स नहीं होगा, आने जाने का रस्ता साहीं होगा, फिर रस्ते सेफ नहीं होंगे जिस दिन हमारे बंदे वाँ पहुंच गया न तादाद में तो उसका भी बिड़ा गर्क उनों नहीं कर देना है, जैसे सी विउ है, सी विउ के कन्वीनियन्स से पहुंच जाता है हर बंदा, तो आप देखें बस फिर वहाँ पर क्या हालत है, वैल, तो हमारे पास डेडली जाइन एक हमने हैंडिल निंग किया गहा है यहां पर इस लिफ में क्या चेक करोंगा तो मैं यह लिग दूँ वैदर इस डेडली अब यह वैदर इस कोल कब चलेगा अब यह वैदर इस कोल कब चलेगा जब यही पर डेडली करा दिया लोना तो यहाँ पर क्या कंडिशन लगी कि यह बताओ मुझे और यहाँ पर कॉंसोल इस कंडिशन के साथ क्या पेर बनेगा हमारे पास आखरी के दस मिनट रह गया कंडिशन अपलाए होगी और अधर्वाइज अधर्वाइज लेकिन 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 मैं आपको एक रूल अफ थम और बता देता हूँ अलग से देखो अधर्वाइज का पता होना इस अनदर थिंग और करना क्या है बनाना क्या है प्रोग्राम में देख अनदर थिंग ठीक है तो इस तरह की चीज को करने के लिए ना एक चीज फॉलो की जाती है जिसको एम कहते हैं नंबर स्केल नंबर स्केल पर आजाते हैं हम और एक ड्रॉइंग कर लेता है जिसमें जरह नंबर स्केल के बारे में हम डिसकेशन कर लेता है यह बड़ी देर में खुलता है किसके तरह यह मसला है पाता नहीं तनी देर में क्यों खुलता है यह यार ये Figma ये Figma की एप है लेकिन यार ये है तो बड़ी अच्छी है लेकिन खुलती बड़ी देर में यार ये इसका मसला है वेल चलो खुल गई है तो अच्छी बात है अच्छा ये हमारे पास है मेरा बाई यह हमारे पास आगी है हमारा number scale ठीक है इस number scale में यहाँ पर imagine कर लो कि 0 है यह क्या है मेरा बाई यह 0 है ठीक है तो अब हमें अपने इफ एल्स की जो chain है वो अगर number की बात है जैसे कि temperature में वो number होगा माइनस में भी हो सकता है पॉजिटिव में भी हो सकता है तो हमें अपने इफ एल्स को ऐसे बनाना है कि वो इस number scale पे ना कोई भी number छोड़ के ना निकल ले कोई भी number miss ना हो जाए आम तोर पर क्या होता है लोग इफ एल्स की condition जब लिखते है ना students की बात करों professionals को तो यह पता ह पास एक 30 है एक 30 पर हमने condition लगानी है कॉमा दूसरा हमने 20 पर लगानी है तीसरा हमने लगानी है मिसाल के दोर पे माइनस 10 पर ठीक है कि 30 से अगर बड़ा है तो होट है और 30 से और 20 के दर्म्यान में अगर है तो नॉर्मल है सबसे पहले मैं शुरू करता हूं किदर से 30 से शुरू कर रहा हूं तो 30 20 10 लगा लेता हूं ठीक है यह आ गया जी मेरे पास 20 मेरा नंबर स्केल बना रहा हूं यह ठीक है और यह मेरा आ गया 30 और यहां पर काइंड ओफ होगा हमारे पास माइनस 10 होगा ठीक है और यह जो नम्ब यह continue है इतर सही है यह हमें जो continue है इसको भी handle करना है कि जी माइनस 10 से नीचे अब जितने भी हो जाएं और अब 30 से उपर जितने भी हो जाएं यह पूरा नंबर स्केल है इसको natural नंबर कहते हैं क्या कहते हैं होल नंबर कहते हैं वैल मुझे मैत वैज तरह नहीं आती नहीं है तो खेर हाँ नहीं इंटीजर नहीं है यह पॉइंट वाले भी नंबर हो ना मिसाल के तोरबे अगर किसी ने यह बोला यहां पर आके है कि 30.1 तो 30.1 में यह condition true होगी है फॉल्स होगी मतलब temperature मेरे पास 30.1 आ गया तो यह true हो जाएगी है जब तक 30 है जब तक false है ठीक है यह सब लोगों को पता है ना कि condition जब तक यहां पे 30 है जब तक यह 30 is not greater than 30 ठीक है 30.0001 is greater than 30 यह बात आ गए ठीक है तो हमने सबसे पहले जो condition लगाई है यहां पे वो इस number scale के मताबर लगाई है कि हमने कौन सा cover कर लिया 30 से बड़ा वाला सारा cover कर लिया हमने ठीक है तो मैं यहां पे आता हूँ अच्छा अब इसमें 30 covered नहीं है ठीक है 30 से बड़े वाले पे वो condition true होगी तो मैं जरा 30 को यहां से छोड़के न यह इस तरफ के सारे cover हो गए इसमें सही है अच्छा अगली condition मैंने क्या लगाई है इसमें weather is hot करवा दिया मैं उसके बाद मैंने का भई 20 से बड़े वाले सारे है उसके बाद मैंने बोला 20 से बड़े वाले सारे है अच्छा तो 20 से बड़े वाले जब मैं बोलता हूँ यहां पे इसको मैं change कर लेता हूँ ठीक है तो इसमें 20 covered नहीं होगा इसमें 20 cover नहीं है 20 के इलावा cover है यह इस तरह करके यह cover हो गया अच्छा अब क्यूंके 30 से बड़ा तो अगर यह number है तो यह नीचे आये गई नहीं 30 से अगर बड़ा number हुआ यह इदर अगर true हो गया तो नीचे तो यह आये गई नी तो इसका मतलब यह हुआ कि यहां पे जो मैं cover कर रहा हूँ 20 से बड़े वले सारे वो असल में यह सारे cover नहीं कर रहा है यहां तक वो मैं कर रहा हूँ यह यहां तक cover हो रहा हूँ 30 उसमें included होगा यह इतना पार्ट मैंने इसमें cover कर लिया है ठीक है यह इतने का मैंने आता कर लिया अच्छा कोई number बीच में रह तो नहीं किया 29.5 यह 30.1 इस तरह का कोई number मैंने यहां पर miss नहीं किया है छोड़ा नहीं है यह दर्मियान में वरना आम तोर पर क्या होता है कि वो number छोड़ देते हैं students तो यह आपने नहीं करना अच्छा अब अगली condition मैंने मुझे जो अगली condition चाहिए वो क्या चाहिए 20 से छोटा हो और minus 10 से बढ़ाओ ठीक है तो मैं यहां पर क्या लिखूँगा यानि मुझे अब इतना पार्ट कवर गरना है ना minus 10 को include करना है इसमें नहीं करते हैं चलो ठीक है नहीं करते हैं minus 10 को include नहीं करते हैं अब मुझे इतना part कवर गरना है 20 20 ठीक है, इतना पार्ट मैने cover करना है और 20 को मैने include रखना है इतने पार्ट को मैने cover करना है तो मैं क्या बोल दूँगा minus 10 से अगर बड़ा है तो ठीक है, तो यहाँ पे जो आपने बोला ने, temperature छोटा है minus 10 मैं बोलूँगा temperature बड़ा है अगर minus 10 तो मैं क्या गरूँगा वैदर इस कोल्ड बताऊंगा यहाँ ठीक है आचा तो मैंने बोला कि temperature अगर बड़ा है minus 10 से ठीक है minus 10 से याई इस तरफ सारा minus 10 से बड़ा है ना तो मैंने minus 10 से बड़े पर बता दिया कि जी weather is cold, अच्छा अब जो बचावा माल है हमारे पास, अब वो नीचे की तरफ आ रहा है ना पूरा, तो अब इतना जो पाल्ट है मेरा, याईनी minus 10 including और उससे कम वाला जितना भी number है, वो सब L's में cover हो जाएगा मेरे पास, ठीक है, वो सब क्या हो जाएगा, L's में मेरे पास cover हो जाएगा, जल सर्च चीत हो एगा, अगर बोट जो ङाएगा, जो पॉजिटिव में, पॉजिटिव में अगर 500 दे दिया, अच्छा पॉजिटिव में अगर 200 दे दिया तो मुझे उसके लिए, असूले मुझे क्या करना चाहिए, उसके लिए, इसमें Eraser कहां पर होता है, उ डेडली एक इस तरफ भी है, तो यहाँ पर मैंने इसको बोला कि यार कितने पर डेडली करा दिया जाए, 70 पर डेडली करा दोते हैं, चलो, तो यह मेरे पास हो गया 70, ठीक है, तो मैं आगे क्या बोलूँगा यहाँ पर, कि यार, 70, including 70 और उससे बड़े सारे, मैं क्या कराना चाह रहा हूँ, डेडली कराना चाह रहा हूँ, तो मैं यहाँ पर उपर एक कंडिशन और लगा दोंगा, सही है, यहाँ पर एक कंडिशन में और लगा देता हूँ, मैं बोलता हूँ कि बढ़ी, तेमप्रेचर अगर क्या है, बढ़ा है, 70 से, ठीक है, 70 से नहीं, 69 से करूँगा अब मैं इसको, 69 से बढ़ा अगर है ना टेमप्रेचर, तो यह मैं कंडिशन लगाऊँगा, कि जी, वैदर इस डेडली अगेन, ठीक है, 69 से बढ़ा है, तो वैदर इस डेडली, अच्छा, 69 से बढ़ा है, तो मैंने कवर कर लिया है, यहाँ पर, तो अब अगले 69 से बढ़ा है, तो यहाँ, 69 से बढ़ा है, तो इस तरह से अगर हम नंबर स्केल बना कर रखेंगे ना, इसकी कंडिशन लगाते हुए, तो उसमें क्या होता है, कि दर्मियान में कोई एक नंबर मिस होने का चांस, एक तो रिडियूस हो जाता है, दूसरा यह, कि यह वाला क कि अगर वैदर 30 से छोटा है एंड इतने से बढ़ा है तो यह कर दो लेकिन इसमें इसमें एंड लगाने की जरूती नहीं है क्योंकि आप नंबर स्केल पे चल रहे हैं वो पूरा स्केल ही आपके पास है जब तो पूरा स्केल जब आपके है तो आप चेन स्टेटमेंट लगा है हमारा किसी का कोई question अगर है तो पांच मिनट हम ले सकते हैं जी greater than and equal to 30 मतलब 30 पे भी बोले के weather hot 30 पे भी अगर ये बोले के weather hot है तो मैं क्या करूँगा ये जो 30 लाल वले में include नहीं है ना तो मैं लाल वले में include कर दूँगा हाँ code पे इस तरह करूँगा मैं कि अभी मैंने क्या बोला है इसको कि temperature बड़ा हो 30 से ना तो मैं या पर बोल दूँगा 29 से एकवल भी लगा सकते हैं लेकिन उसकी जुरुत नहीं है इकवल भी लगा सकते हैं लेकिन उसकी जुरुत नहीं है ठीक है हम 29 कर देंगा तो 29 से बड़ा जितना भी होगा उस पर cover होगा तो 29 से बड़े में फिर वो 30 इसमें red वाले में covered हो जाएगा ठीक है automatically इस green से बाहर हो जाएगा और मुझे इस green वाली condition को change करने की भी जुरुत सकते हैं ठीक है it doesn't matter कि आप इस तरफ से शुरू कर रहा है या उस तरफ से कर रहा है एक ही बात है ठीक है क्योंकि if else का topic में कई दफा पढ़ा चुका हूँ तो YouTube में आपको कई different videos मिल जाएंगी जिसमें मैंने ये topic पढ़ाया होगा तो कुछ videos में मैंने negative side से शुरू किया हो तो चाहें आप तो positive side से भी शुरू कर सकते है negative side से भी शुरू कर सकते है एक ही बात है इसमें कोई फर्क नहीं पढ़ेगा condition आपकी एक जैसी वनेगी ऑल्मोस्ट ठीक है some time यह होता है कि हमारे पास positive value जारा dominant है तो हम positive को शुरू में handle कर रहे हैं ठीक है और some time यह होता है negative values जारा dominant होती है हमारे पस क्या होता है temperature most probably हमारे region में अगर यह software चलेगा तो पहला तो बहुत कम true होगा शायद यह कभी भी true नहीं होगा लेकिन दूसरा यह तीसरा condition इसमें से कोई ना कोई true हो जाएगा बहुत कम ऐसा होगा कि यह else की तरफ जाए एल्स की तरफ बहुत कम जाएगा तो जो condition ज्यादा true होने वाली होती है उसको हम कोशिश करते हैं उसको हम top पे रखे हैं ताके हम अपनी computing power बचा सकें थोड़ी सी क्योंकि जब एक दफा यह if की condition check होती है तो compute cycle चलता है जब यह condition checking होती है यह वाली तो प्रोसेसर जो है वो मैं दफले नमबर को निए प्लस करता हूं यह पुटांते है पहले cycle में नमबर को ट्हाता है पहले cycle में नमर को टाता कर फिर सेव क्लंबा सब कर एक दोनों को प्लस कर एक तीसरे रीजिस्टर में डालता ह 25 चर्साごिस करने के लिए यह पोंपैरेशन करता हूं तो भी यह "' 4 तो अगर मैं कोशिश करूंगा कि जो कंडिशन ज्यादा टू होने वाली है उसको अगर टॉक पर कर दूं किसी तरह इस चेन के अंदर तो मेरी कंप्यूटिंग पावर जो हो बचेगी जो इसी लिए अंग्रेजी में महावरा है कि यह चिंपैंजी केन आल्सो राइट कोड ल वो तो software को उपर से देख के पता थोड़ी चलेगा लेकिन वो code efficient होगा वो जब चलेगा तो पता चलेगा जब उसकी CPU cycle की testing होगी तो फिर पता चलेगा कि अच्छा यार यह थोड़ा सा efficient है तो efficiency कहीं से भी आ सकती है किसी भी रस्ते से तो यह रस्ता है जो efficiency ला सकता है किसी और कर कोई सवाल है तो पूछ सकते हैं आप जी दोस्ता मेरे पास एक कंडिशन है दो है तीन है और चार है तो इन चार में से अगर कोई एक भी टू हो गई ना तो वहां पर यह ब्रेक कर देगा चैन को उसके आगे मज़ीद वह चलाने नहीं देगा इसको की सिर्टन देखों मेरे की समय ना गवाने हैं अगर यह सारी डिशन फॉल्स होगा ना तो लास्ट में कंडिशन चेक नहीं करता है एल्स चलाते वे एक CPU साइकल बच जाता है मेरा मा भी नाइन से अगर छोटा हो जाए तो अब मुझे ल्स की जरूरत यहां पर नहीं रही लेकिन मैंने जाने जाने में क्या किया एक CPU साइकल जादा गुमा दिया अगर मैं लगाता तो यह CPU साइकल मेरा बच जाता तो इस वज़े से मुझे क्या है जहां पर एल्स की जरूरत है वह मुझे जरूरत है जापे तो हम आप में लगाओंगा इसको ठीक है जी चले जी इंशालला आपसे मुलाकात रहेगी नेक्स क्लास में और असाइमेंट तो यह कुछ दिया नहीं मैंने आपको ऐसा कैसी हो सकता है कि बगएर असाइमेंट के मैं आपको रवाना कर दूँ हाँ आसाइमेंट यार क्या दिया जाया आपको आसाइमेंट आपके लिए यह कि भऐ एक आपने एब बनानी है छोटी सी चुनी मुनी सी आप उसमें आपने एक नंबर इंपुट लेना है और आपने स्क्रीन करना है कि यह श्रूर्ण फसे पता लगाते हैँ हमने लास्ट क्लास क्लास में इस असाइमेंट के साथ है